दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा levti ya thano ki sujan ka gharelu ilaaz। जी हाँ दोस्तों, ये आप कर सकते हैं अपने घर पर ही, क्योंकि शीशपाल मलिक है तो डोंट वरी, टेंशन नहीं लेने का। पशुओं की हर समस्या, हर बीमारी का इलाज अपने पास है। तो अगर आपके पशुओं की levti पर सूजन है या थनों पर सूजन है या दोनों पर सूजन है या उसकी नाभि पर सूजन है, तो उस तरह की समस्या का पूरा पक्का इलाज आप खुद अपने घर पर कर सकते हैं। वो भी मात्र एक ही दिन में आप अपने पशुओं की थनों की या levti की जो सूजन है उसको ठीक कर सकते हैं। तो वो कैसे करना है, किसके साथ करना है, कितने दिन तक करना है, कितनी बार करना है, वो सब कंप्लीट जानकारी आज आपको इस वीडियो में दूंगा। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शीशपाल मलिक और आप देख रहे हैं आप सबका पसंदीदा YouTube channel today Farming Zone। तो स्वागत है दोस्तों आप सभी का। और दोस्तों, डेयरी फार्मिंग व पशुपालन की रोजाना की ताज़ा जानकारी भरी वीडियो देखते रहने के लिए जिन मेरे भाइयों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बाजू में जो घंटी का बटन है उसको भी दबाकर ऑल पर सेट कर लें।
ਨਮਸਕਾਰ, ਰਾਮ ਰਾਮ ਸਾਰੇ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਆਪਣੇ ਭਾਈ ਦਾ ਚੈਨਲ ਕੋ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੀਏ ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਆਪਾਂ ਹੌਸਲਾ ਅਫਜ਼ਾਈ ਕਰੀਏ। ਸਰਸਵਤੀ ਡੇਅਰੀ ਫਾਰਮ ਤੋਂ ਪਵਿੱਤਰ ਤੇ ਲੰਬੜਦਾਰ ਅਸੀਂ ਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸਾਰੇ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ।
और दोस्तों, अगर आप फेसबुक पर हमारी ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक को फॉलो कर लीजिए, साथ ही हमारे Facebook page today Farming Zone को भी फॉलो कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, levti ya thano ki sujan की बात करें तो ये ज़्यादातर जो फर्स्ट टाइमर पाडी होती हैं, जो गाभिन होती है, तो लास्ट में जब उनके ब्याने के कुछ ही दिन बाकी बचते हैं तब उनके udder पर या उनकी levti पर सूजन देखी जाती है, जो कि आगे नाभि तक फैली होती है और पीछे मूत्र मार्ग तक भी चली जाती है। तो दोस्तों, अगर आपके पशुओं में ऐसी कोई समस्या है ब्याने से पहले, तो दोस्तों ये सूजन अच्छी मानी जाती है, क्योंकि इस सूजन के बाद फिर आपका पशु अच्छा दूध देता है और उसका udder भी अच्छा बनता है। लेकिन फिर भी दोस्तों, इसको आप एक बार अपने नज़दीकी डॉक्टर से ज़रूर चेक करवा ले। अगर डॉक्टर कहता है ठीक है तो ठीक है, अगर उसको नुकसानदायक डॉक्टर बताता है तो उसके लिए आप ये इलाज कर सकते हैं जो आज मैं आपको बताऊंगा। और दोस्तों, फिर जो आपके पशु ताज़ा ब्याए होते हैं या फिर कुछ महीने उनको ब्याए हुए होते हैं, तो तब भी आपके पशुओं के थनों में या udder पर सूजन की समस्या देखने को मिलती है, तो तब भी आप ये इलाज करके उनके थनों को ठीक कर सकते हैं, नॉर्मल कर सकते हैं।
तो दोस्तों, इसके लिए आपने क्या करना है, इसके लिए आपने जो मेरे किसान भाई है वो तो इस पौधे से परिचित होंगे ही, जो आप सामने देख रहे हैं। ये हमारे हरियाणा में तो इसको सांठी का पौधा बोला जाता है, आपके प्रदेश में इसको क्या बोला जाता है वो कमेंट में ज़रूर लिखकर बताइए, ताकि मैं दूसरे भाइयों को भी उसके बारे में बता सकूं। तो दोस्तों, ये हरियाणा में साठी का पौधा बोला जाता है। इसके पत्ते आप देख लीजिए, इसकी पूरी पहचान कर लीजिए। मैं आपको बता दूं, ये ज़्यादातर बरसात में कहीं भी खेतों में या फिर खाली जगह पड़ी हो तो कहीं भी उगाता है अपने आप ही, इसको उगाने की कोई ज़रूरत नहीं होती है। ये ज़्यादातर ज्वार के जो खेत होते हैं या फिर बाजरे के या फिर मक्का के, उनमें भी बरसात के सीज़न में अपने आप ही उगाता है। तो ये पौधा दोस्तों इंसानों के लिए तो वरदान है ही, साथ में पशुओं के लिए भी बहुत ही वरदान है। इससे आप इंसानों के पेट में जितनी समस्याएं होती हैं उनको ठीक कर सकते हैं, सूजन की समस्याओं को ठीक कर सकते हैं और भी बहुत सारी समस्याओं को जो इंसानों में होती है उसे ठीक कर सकते हैं। लेकिन हम यहाँ जो कि थनों के और udder की सूजन जो होती है उसके बारे में वीडियो बना रहे हैं, तो उसके लिए भी ये बहुत ही कमाल का पौधा है, सांठी का पौधा है। आपके प्रदेश में हो सकता है इसको अलग नामों से पुकारा जाए, लेकिन आप इसके पत्तों की पहचान कर लीजिए। तो अगर आप कभी खेतों में जाते हो तो आप तो इस पौधे से परिचित होंगे ही। इसकी सब्जी बनाकर भी लोग खाते हैं, जो कि बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। तो अडर और लेवटी में सूजन अगर है तो उसका इलाज इसके साथ कैसे करने हैं, तो दोस्तों ये पौधा आपने आधा किलो 500 ग्राम लेना है, जड़ समेत उखाड़ लीजिए इसको और आप घर पर लाकर इसको दो ढाई लीटर पानी में अच्छी तरह से उबाल लीजिए। बहुत ज़्यादा देर तक ये उबालना है, जब तक कि पानी जलकर आधा ना रह जाए तब तक उबालना है। और ये दोस्तों एक गाढ़ा सा बन जाएगा। तो अब आपने क्या करना है, अब आपने इसको ठंडा नहीं करना है, इसको गर्म ही रखना है। ज़्यादा गर्म भी नहीं, थोड़ा सा ठंडा कर ले, ज़्यादा ठंडा नहीं होना चाहिए, ज़्यादा गर्म भी नहीं होना चाहिए। तो दोस्तों इसको यूज करने के दो तरीके हैं। एक तो बिल्कुल ही आसान है, आप किसी बर्तन में या गिलास में ये पानी भरिए और सीधे थनों पर या अडर पर जहाँ भी सूजन है उस पर मार दीजिए, तो उससे भी ये जो थनों की या अडर की सूजन की समस्या है वो ठीक हो जाएगी। एक दूसरा तरीका भी है जिससे बहुत अच्छा रिजल्ट आता है, वो ये है कि दोस्तों ये जो गर्म पानी है उसमें आप जो छोटा रुमाल आपने देखा होगा, तौलिए के जैसा जो रुमाल होता है छोटा, उसको आप इस गरम गरम पानी में भिगो लीजिए और उसको आप जहाँ भी आपके पशु के अडर पर या थनों पर सूजन है वहाँ पर लगा दीजिए। एक बार नहीं, तीन चार बार लगाइए, उससे अच्छा सा सिकाव कीजिए, तो उससे भी आपके पशुओं के जो अडर पर या थनों पर सूजन होती है वो ठीक हो जाएगी। अगर नाभि पर सूजन है या फिर पीछे मूत्र मार्ग तक सूजन पहुंच गई है, यानी कि आगे नाभि तक सूजन है और बीच में अडर थनों पर है और पीछे मूत्र मार्ग तक वो सूजन पहुंच गई है, तो उसका भी इसी तरीके से आप इलाज कर सकते हैं। इसी तरह से आपने सेकना है या फिर सीधा गिलास में भर के मारते रहना है। तो इस तरह से जो आपके पशुओं की थनों की या अडर की या नाभि की जो भी सूजन है वो बिल्कुल ही ठीक हो जाएगी। तो दोस्तों, आगे आप पशुओं की कौन सी समस्या पर, कौन सी बीमारी पर वीडियो चाहते हैं उसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें। जिस भी पशुओं की समस्या पर या बीमारी पर ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट आएंगे उसी पर अगली वीडियो बना दूंगा, उसकी पूरी जानकारी दूंगा, उसकी पूरी डिटेल्स बताऊंगा, उसका पूरा सौ में से सौ परसेंट हंड्रेड परसेंट इलाज बताऊंगा। तो जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करते जाइए, बाजू में जो घंटी का बटन है उसको भी दबाकर ऑल पर सेट करते जाइए। तो दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। जल्द ही मिलते हैं एक और नई वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।